असलाम वालेकुम दोस्तों मैं हुआ आपका दस गोडू और आप दोस्तों जैसी कि आप दे सकते यह हमारे आपकी बजीस चिडिया है और फिन चिडिया है दोस्तों आज इसके अंदर माने देखे आप यह पानी का कटोरा रखा दोस्तों इसके अंदर में चिडिया देखो कि तोरेस किंदर में अभी हम तोड़ा दूर हो जाते फिर देखे तो साफ किस तरी कितना हैंगे यह हमारी फिन चेडिया जो नीची बाटी है और यहाँ पर पाला खारी है यह नीची उतरी है यह वलू वाली वहती दोस्तों बहुत पाले से नहाना चालू कर दिये थे मगर वीडियो में लेड पनाया दोस्तों पुरे गिल्ले उचुके नहाना के एकदम अच्छे तरीक से एक तरह के सिन के बाशिक हो भी अभी दोस्तों मुझे देखके लगता डर रही है दोस्तों शायद हमारी एक बजीस चड़िया ने मटकों के अंदर अंड़े दिये जो दोस्तों हमने कुछ दिन पहले उपर एक मटका लगा थे इसके अंदर में शायद से हमारी बजीस चड़िया ने अंड़े दिये बजी चिडिया लगातार तिन चार दिन से इनदर हेती ज्यादा भार भी निया आ रही तो मुझे है आऻलो वाल ऑला म formulas नार से हतेंगे है उसको उसको भहोए के जिपगे है और यह समुझ tane आई इस तरहixel परका हेते है यह स्विसा जूड़ा की और और इस तरीके दे पुर्य गिल्ल्यों चोगे नहानाक एक दम बहुत अच्छी तरीके से नहाई इसके अंदर इन्ने दिखिया आफ यह नर जिसके तो सब धुमनी है धुमारे इसके भी यहाँ बाजरा है पानी है पाला के सामार है सब है आपर इसको अभी देखना दोस्तों यह है कि मट्की के अंदर नदा दिये के इंदी इसमें वेची दोस्तों मैंने भी पेटियों के कबुतर बन कर दिया अभी लॉफ्ट के कबुतर मुझे खुलना है अभी दिखते है हमारे लॉफ्ट बजीज का कॉलेनी यह है पालक समार चलती उपर में हम दोस्तों आगे हम उपर में और यह जो पीठिया के पुरे कबुतर थे सारे पीठी के कबुतर मैंने बन कर दिया दोस्तों एक मुखी कबुतर बचाए यह कबुतर बचाए खतंग कबुतर जाया हो जाए हमार आरास्ते हमें पताई निया कितने कबुतर हम बन ये कितने कबुतर खोडरे तो अभी उनके कबुतर हम सेपरेट खोला करेंगे और रॉय सलन्लिक पन करता का पुरों te देखिए आप लोफ वाले कबूतर और पीठी आले कबूतर में क्या फ़राखे दोस्तों इसके अंदर में मेरा एक भी कबूतर का जोडाइन लगा लॉफा के अंदर में और दोस्तों इसके अंदर में जोड़े वाले कबूतर है doodh इज दम मोटी मोटी बीट करते हाई इस चकापे तो जो तो ये इन में ब्ट जयादा प्रॉब्लम होती वढ़े आप दोस्तों इनको में दूंगा रोटी क्योंकि दोस्तों पाले मने पेठी आले कभूतर के जब रोटी दाला था तो थोड़ी सी रोटी बचा के राखा था क्योंकि मुझे इनको भी रोटी दालना था देखिया यह है रोटी कबुतर किस तरीके दर रोटी खा रहे और जो जो हमारा जंगली कबुतर है दोस्तों यह हमारा जंगली कबुतर दोस्तों इसकी हलकल की चो चाहिए तो यह भी धिरे-जरे रोटी खा रहा है अब इसके टेंचन निये कि इसको कटोरी में दाना देना पड़ता ये धिरे देर दाना खाने जालू कर दिया तो दोस्तों इनको रूटी खान देते और देखेंगे कोई कभूता आता हैंगे तो एक पेटी खोल देंगे बस अब देर में ये कभूतारी बन कर दूँगा मैं लॉफ के अंदर से कभूतार भार करता अब पुरा खाली होगे हमारा काफी जारे भाई ने मुझे कमेंट कहता भाई पैसे जाया कर रहे हो मतलब पैसा लागा रहे हो आप लॉफ बनाने में तो थोड़ा बड़ा बने ये इसकी पुछ ज्यादा प्रॉब्लम होगी होती है हमको ये मिले ठीक है इसे आराम से हम पचासी कभूतार रख सकता लॉफ के अंदर में उनको रूटी खान देती है हम कभूतार का रूटी खाके उचुका है और इसके अंदर में दुस्तों में सब्सक्ता ये कर रहा हूँ स्टेंजेर लॉफ के अंदर में इस दोवाच को वहले भाल निकलती हम चल चल इंदर चल अस्वाथ पिलाग दिख रहे है आपको इस पिलाग को मैं ऐसी बाननी के सुचरा सॉरी ऐसी ने ऐसी बाननी के सुचरा इसको कुछ इस टैप से क्योंकि जोस्तों कभूतर इसके उपर बढ़ियेंगे दो तीन कभूतर तो आराम से आजेंगे इस ती जगह पर इसको बानते हम बार मैं बहुत अच्छी तरीक से एकदम पटियार का सेटप बनाऊंगा गिवल के अंदर में इसके उपर हमने हमने एक एक पाट डाले कैसी ह बौसर खरें इसके उंदर पटियार लगी ऐगि 2 अजब इसके अंदर कभूतर पड़ार करेंगे तब देखना किसे अच्छे अ कभूतर सिलाक को बन लेता और या सिलाक अध्यला हम एंग इसकी दिन से ऐत वह जो आपको निचे थे लटके हुई दिखरी वहाँ पे गोड़ा इट करना लगा देता और दोबाच कबूतर के मारे पर बाना तो इसकी बाच लटक गी एक सेट के तो इसके पर फुलना पड़ेंगा अभी कबूतर को डोटी भी दाल दिया बाजरा भी दाल दिया और लॉट के अंदर में थिलाग भी बन दिया लकड़ी भी लगा दिया यह देखिया लटा कुछ चेंज करें इसके अंदर में हमने कि दोबाच कबूतर के मनें पर खुल दिया जिसके पर एक सेट के लटक चुके थे ये हैं दोस्देश दोबाच कबूतर जिसके एकसाइट के पर लटक चुके थे देखिया इसके पर भी खुल Athlete या इभी ये शेर के रखेंक फैनल दना दे देता और बन कर देता कभूतर ko और चलते हैंके नीचे में दोश्टाव अभी कभूतर बन कर लो ढखें से अदुस्तो यहां। यह dość थी मसता लग रहाया मुचि पीछे का लॉफ मेरा मनें आधे कबुतर रल खोला आधे कबुतर रल खोला तो दोस्तो टैम भी बच गया और कबुतर भी जल्दी बंद हो गए और चलते दुस्त आप नीचे हम यहां से दुस्त दुसरा मोबैल ले लिता मन क्या दो मोबैल है बाकी सामन दुस्त पानी के वोटा ले राइप उठे और जिस्ते में रोटी लिखाया वह था चलो वाई वाई कबुतर चलता में नीचे अप कि दुसरे कभुतर के जोड़ लगा था सिक्रव लंडर में अप दुस्तो जो हमारा स्टिक्रव लिटन यह रख दिया पानी के बॉटल ट्राइपोट और दोस्तों हमेशा मास लागा के पिटी खुलता हुआ कि जो कभूतर के अंदर के डस्ट रहती वो एकदम खेश के क्यूप पर आती तो सेयज के लिए से मडला ठीक निये वराबर हुआ आगे हम बालकनी में देखिया आप बजी स्चिडिया को भी अभी दोस्तों इन्हाली अच्छे तरीके ते एकदम एकदम एक दिर्श घंटा में इसको और हिंदों का पानी के कटो रहेगू फिर उसके बाद में इसको हटा दूँगा बादरा भी दनला पड़ेंगा इसके अंदर में फिर से इन्हें अच्छे तरीके से न्हाली एकदम और एक बजी स्चिडिया मठके के अंदर बढ़िए